तो यह तो आपको पता ही चल चुका होगा आपने हिस्टरी के जो भी चैप्टर्स किये हैं कि आपके एक्जाम में इन में से पूछे जाते हैं आप 6 से 10 तक की अगर कम्प्रीट कर लेते हैं तेस्ट सिरीज जो है वो है एक्जाम को देंगे क्लियर होगा कुशियन नंबर बन है जंता द्वारा चुने गए प्रतिनिधी जंता की और से सरकार में भागीदारी निभाते हैं तो उसे क्या कहते हैं तो आपके option है ताना शाही, राजतंत्र, लोकतंत्र, लास्ट है कोई नहीं तो देखिए यहां पर जो सरकार है वह है जंता द्वारा चुनी जा रही है तो सोचिए इन में से कौनसा answer हो सकता है तो आपके answer होगा लोकतंत्र ओके लोकतंत्र होगा क्योंकि जो प्रतिनिधी है जंता का यानि सरकार जो चुनी जा रही है वो जंता द्वारा चुनी जा रही है next है किस प्रकार की सरकार बनाने में जंता की भागीदारी नगर्ण्य होती है तो किस प्रकार की सरकार बनाने में जंता की भागीदारी बिल्कुल नहीं होती है तो यहाँ जंता की बिल्कुल भागी तारी नहीं है. और लोक तंतर में हमने देखा था, जंता ही चुन्ती है. First है तानाशाही, रासतंत्र, लोक तंतर और कोई नहीं. तो इन में से आपका सही अंसर होगा, रासतंतर. क्योंकि लोगतंत्र में तो जनता चुनती है और राज तंत्र जिसमें राजा का ही प्रभुत्व होता है, जनता की इसमें कोई भागी तारी नहीं होती है Next है Question 3, एक्जाम में जब हम देखते हैं कि ये Question जो है वो हमसे कहां से पूछा गया है तो देखिए Question जो है वो कहीं से नहीं आते है, Question यहीं से आते है जनता की प्रति उत्तरदाई वो जवाब देही सरकार है, Option है राज तंत्रिय, ताना साही, लोग तंत्रिय और इनमें से कोई नहीं तो Question जो है वो पूछने का तरीका बदल गया है, लेकिन आंसर हमारा वही होगा, कि जनता की प्रति उत्तरदाई है और जवाब देहीं तो वो सरकार कहलाती है लोग तंत्रिय सरकार Next है, सरकार का चुनाब किस वर्स की आयू का वयस्क नागरिक कर सकता है सरकार का चुनाब, तो यह आप भी जानते हैं क्योंकि आप भी सरकार का चुनाब करते हैं तो एक वयस्क नागरिक कर सकता है जिसकी आयू 20 वर्स हो सकती है, 21 वर्स हो सकती है, 18 वर्स हो सकती है या 25 वर्स हो सकती है, तो इन में से क्या सही होगा तो इसका आंसर जो है वो आपको तो पता ही होगा कि यदि किसी वयस्क नागरी की आयू 18 वर्स है तो वह सरकार को चुन सकता है, सरकार का चुनाव कर सकता है इससे पहले ये आयू जो है वो 21 वर्स थी, तो अब confusion नहीं होना चाहिए, 18 वर्स क्योंकि कई बच्चे उनको नहीं पता होगा 18 वर्स के उपर यदि आपकी आयू है तो आप सरकार चुन सकते हैं नेक्स्ट है, बाल अधिकार संद्रक्षन आयू कानून कब बना, बाल अधिकार संद्रक्षन आयू कानून कब बना तो इसका option है, 2008, 2004, 2005 और 2009 तो बाल अधिकार संद्रक्षन आयू कानून बना, 2005 में संयुक्त राष्ट्र संग में बाल अधिकारों से संबंदित जो अधिवीशन था वो कब आयोजित किया गया option देखिए 20 नवंबर 1989, 14 नवंबर 1989, 10 नवंबर 1990 या 20 नवंबर 1990 देखिए option मैंने आपको आज दिये है quality के first chapter में और history में बिल्कुल नहीं दिये थे, तो अगर आपको option दे दी जाते हैं तो वहाँ पर तुक्का भी लगाते हैं, तो आपको गलत याद भी रह जाता है, इसलिए मैं option नहीं देती हूँ, option का काम जो है वो आप exam में करिएगा, तो जो next chapter आएगा, उसमें मैं आपके लिए option नहीं दूँगी, केबल आपको याद करने की वज़े से question answer series जो है वो चलाई हुई है, exam में जैसे ही आप देखते हैं, उस question को आपको उसका answer पता होता है, तो वहाँ option जो है वो आपको confused नहीं करेंगे, तो इसका सही answer है, सभी सभी राष्टर संग में बाल अधिकारों से संबंद अधिवेशन 20 नवंबर 1989 को आयोजित किया गया, next है, सभी राष्टर संग के बाल अधिकार अधिवेशन द्वारा सुईकार किये गए समस्त अधिकारों को भारा सरकार ने सहमती कब प्रदान की, option है 11 दिसंबर 1992, 14 नव ने बाल अधिकारों से संबंद अधिवेशन द्वारा सुईकार किये समस्त अधिकारों को भारा सरकार सेहमती कब दी, तो यह 11 दिसंबर 1992, next है, जो व्यापारी बड़ी मास्तरा में सामान करीद कर छोटे व्यापारियों को भेजते है, वो क्या कहलाते है, तो इसका सटीक अंसर आपको पता होना चाहिए, तो आप option देखेंगे, तो वहाँ आप तुक्का लगाने की भी कोशिश करते हैं, तो हमें तुक्के वाले काम नहीं करना है, कि इवल इसी chapter में मैं आपको option दूँगी, next chapter में option आपको नहीं मिलीगी, जो व्यापारी बड़ी मातरा में सामान खरीद कर छोटे व्यापारी को भीजते हैं, ठोक व्यापारी कहलाते हैं, खुद्रा व्यापारी कहलाते हैं, हाट व्यापारी कहलाते हैं, या इन में से कोई नहीं, तो बताइए इसमें से सही उत्तर क्या होगा, इसका सही उत्तर होगा ठोक व्यापारी, क्योंकि ठोक व् होते हैं जो बड़ी मात्रा में सामान खरीद कर जोटे व्यापारियों को भेजते हैं नेक्स्ट है साप्ताहिक बजारों को डैस भी कहते हैं साप्ताहिक बजारों को डैस भी कहते हैं विसेश बजार हार्ट बजार उप्रोक्त दौनों या इन में से कोई नहीं तो साप्ताहि सब एक सब्राइब के समाजिक समीती का गढ़न करते हैं तो उसमें कितने वेक्ती मिलकर इस कारे को करते हैं वन है 20, 15, 16 या 18 इसका सही आंसर है कि 15 कम से कम 15 वेक्ति मिलकर एक प्राथमिक सहकारी समिति का गठन करते हैं Next है उबोक्तास अन्रक्षन अधिनियम कब मनाया गया उबोक्तास अन्रक्षन अधिनियम ये आपके हर एक्जाम में पूछा जाने वाला कोश्चन है उबोक्तास अन्रक्षन अधिनियम कम मनाया गया गया 1987, 1988, 1986 या 1990 तो ये आंसर आपको मालूम ही होगा कि सन 1986 में उबोक्तास अन्रक्षन अधिनियम मनाया गया था Alexandra next है ओभोगता प्रतियक पर पर प्रतीयक स्थार पर कितने दिन की अव्धी में न्याय के ऊपरी न्याले में अपील कर सकता है option है 30 दिन में 35 दिन में 25 दिन में या 45 दिन में तो देखिए ओभोगता जो है वह है 30 दिनों की अंदर 30 दिनों के अंदर नियाय के उपरी नियाय में अपील कर सकता है Next है नेमने मैं से कौन सा मानक चिन है तो यहां पर कुछ मानक चिन नितिये गए है ISI, FPO, Eggmark, उप्रोक्त, तीनो तो देखिए ये तीनो ही मानक चिन है Next उप्भोक्ता 20 लाग रुपए तक की सिकायत कहां करेगा जिलाव भोक्ता मंच, राजिव भोक्ता आयोग, राष्ट्रिव भोक्ता आयोग या इन वैसे कोई नहीं तो जो उप्भोक्ता संदक्शन अधरिम 1986 बना था उसके बाद वो भोक्ता को अपने अधिकारों के लिए शिकायत करने के लिए उसे जिलाव भोक्ता मंच, राजिव भोक्ता आयोग, राष्ट्रिव भोक्ता आयोग यहाँ शिकायत वो कर सकता था जिस अपनी परेशानियों का निफ्टारा करने के लिए तो अगर वो 25 रुपए तक की शिकायद लेकर जाता है, तो वह जिला उब्रोगता मंच पर शिकायद लेकर जाएगा चेप्टर सेवन पॉलिटी का, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का तो सही आंसर हो गा, 73 वह संविधान संसूधन, जिसके अंतरब्र मीरो क्रामिर सेटर वएकास के लिए पंचायदी राज व्वस्ता को सचत्थ मन पार्या गया तो देखिए, 73 वी सम्विधान संसुधर के अंतर पर तो ग्रामिन शेत्र के विखास के लिए ग्रामिन स्वाशाशन को ससत्त बनाया गया था और 74 वी सम्विधान संसुधर के अंतर नगरिय शेत्र के विखास के लिए नगरिय स्वाशाशन को ससत्त बनाया गया नाकोर में नाकोर में यानि राजिस्थान में, तरी इस्थरी पंचायती राजविवस्था का प्रारम सबसे पहले राजिस्थान में हुआ था, 2 अक्टूबर 1969 में, और किस जिले में, नाकोर जिले में, नेक्स्ट कोशन पर चलते हैं, कोशन नमबर और, ग्रामीर स्वासासन जिसे पंचायती राजवेवस्था भी कहते हैं, किस प्रकार की वेवस्था है, इसका सही अंसर है, ग्रामीर स्वासासन एक त्री स्थरिय वेवस्था है, जिसको तीन भागों में बाटा गया है, ग्राम ग्राम सभा की बैठक वर्स में कितनी बार होती है तो इसका सही आंसर है कि साल में चार बार ग्राम सभा की बैठक होती है हैं यानि कह सकते हैं की तीन बढ़िये में एक बार होती है नेक्स्ट कुशन करेंगे question No.6 तो इससे जही आंज़र होगा माह में 2 बार, ग्राम पंचायत की बैटक माह में 2 बार होती है Next देखेंगे question number 7, पंचायती राजविवस्ता की तीसरी सर्वोचेकाई क्या है तो यह हम समझ चुके हैं कि पंचायती राजविवस्ता को तीन भागों में बाटा गया है तो सबसे उपर थी जिला पंचायत और सबसे चोटी थी ग्राम पंचायत Next है question number 8, पंचायती राजविवस्ता की सबसे चोटी इकाई है तो इसे हम समझ चुके हैं कि पंचायती राजविवस्ता की सबसे चोटी इकाई है ग्राम पंचायत Next करते हैं question number nine gram panchayat की सबसे चोटी काई है तो देखिए यहां gram panchayat की pochi gram panchayat की सबसे चोटी काई होती है ward Next है question number ten ward sabha की अध्यक्षता कौन करता है то ward sabha की अध्यक्षता कौन करता है यहांtre ½ Next है question 11 gram panchayat के wardrobe के प्रतिनिधी होता है ग्राम पंचायत की prova मत्ध प्रिति निधी यानी एक जब कर आता है उसे या जैतना जाता है, नेक्सट है Q 이न नमगर 12 Q घ्राम पंचायत कैसे का क्या काम होता है vb Qaad c & 2 1 1e Lesson Number 12, Gram-Panchaeid का क्या काम होता है? सुद्ध वस्षेवेजॆ लूप्लप्द कराना सफाई, साक्षर्ता स्वास्ते, बाल विकास, को बढ़ावा देना जन्म भृत्यू का पंजी करन, महात्मा गांदी नरेगा, यूजना संचालन, विध्याले भवन प्रक्षारोपन और चारागाउं का विकास. तो यह भी आपको याद रखने हैं कि यह ग्राम पंजायत के कार्य हैं क्योंकि option मैं ऐसे नहीं देगा कि ग्राम पंजायत यह कार्य पौवन यह नहीं होगा, तो सूचिए अगर पंजाईद सवीति के कार्यों के लिध्य नरेगा यूजना संचालन, तो वहां आप cancer हो गई तो इसलिए इसे याद रपना है, ग्राम पंचायत का कारे होता है, सुद्ध बसवच्छ, पीजल उप्लत कराना, सफाई करना, साक्षर्ता स्वासने, बाल विकास पोशन को बढ़ावा देना, जन्मी मृत्यों का पंची करन, महादमा गांदी नरी का यूचरा संचालन, दस्यो उस चेत्र की सभी वाड बंच होते हैं, तो ग्राम पंचायत का आर्थ क्या होता है, छोटे नरी को मिला करी ग्राम पंचायत बनती है सरपंच कचुनाव कहना है? सरपंच कचुनाव कहना er गण कौestry सब रहें हम Mogherum, According to these youth can help people get information 15. ग्राम पंचायद की कार्यों की करियानवित्ति के लिए ग्राम पंचायद में ग्राम सेवक की निक्ति कौन करता है तो ग्राम पंचायद की कार्यों को चलाने के लिए ग्राम पंचायद में एक ग्राम सेवक निक्त होता है तो इस ग्राम सेवक करती है सरकार कौन करती है सरक प्रकार होता है, पंचायत समिती का गठन किस प्रकार होता है, तो ग्राम पंचायत जो थी वो चोटे-चोटे गाउन को मिलाकर बन रही थी, और अब पंचायत समिती का गठन विकास अखंड में सामिल सभी ग्राम पंचायतों को मिलाकर होता है, तो सबसे चोटी का ही क्या थी फार उनना šग पंछायत पार, यसी वान को सलना नाँ में सनस्षा चेहलों चारों आज़का ओतार इता आज की दृस्ती से किसमें बाटा गया है? इसका सही अंजर है विकास हंडों में. Next है question number 18. ग्राम सभा का क्या अर्थ होता है? ग्राम सभा का क्या अर्थ होता है? तो देखिए, किसी ग्राम पंचायत शेत्र की मतदाता सुची में दर्ज मतदाताओं की सभा को ग्राम सभा कहते हैं. यानि कि उस मतततासूची में नाम होना चाहिए उन लोगों का जिनकी उम्र 18 वर्स से अधिक हो इस तरीके से पूछा जाएगा कि ग्राम सभा का अर्थ जो है वह क्या ये лыता है कि जिस भी वैस्क की उम्र 18 वर्स से अधिक हो तो ये सही नहीं होगा, क्योंकि उसकी उम्र 18 वर्ष्ट तो हो उसके साथ ही उसका नाम जो है ग्राम पंचाय शेटर की मतदाता सुची में भी होना जरूरी है Next है, question 19 ग्राम सभा का क्या कार्य होता है? ग्राम सभा का क्या कार्य होता है? तो ग्राम सभा का जो कार्य है वह होता है ग्राम के विकास के सभी योजनाओं उपर बैठक करना गाओं के विकास के लिए जो भी योजनाओं चलाई जाएंगी तो उन सभी योजनाओं उपर बैठक करना Next है, question 20 ग्राम सच्ची वाले विवस्ता के अंतरव प्रतीक महा किस तारीक को ग्राम सेवक क्रशी परविक्षक A & M आदी दिन भर ग्राम पंचायत मुख्याला परपस्तित होते हैं, तो वो डेट कौन सी होती है, प्रतीक महा की, देखिए, पांच तारीक को, बारा तारीक, बीस तार ग्रामसेवक, क्रसी परविक्षफ, एन्म, यह सभी दिन भर ग्राम पंचायत को ख्याले पर उपस्तित रहेंगे. Next है, question number 21. निम्न के प्रमुक हैं, देखिए, क्या प्रमुक हैं? यहाँ पर ग्राम पंचायत है, पंचायत समिती, जिलापरिशद है, नगरपालिका और नगरपरिशद. तो इनके जो प्रमुक है वो कौन-कौन होते हैं ग्राम पंचायत का प्रमुक होता है सरपंच ठीक है? याद रखीए गए पंचायत सम supporting का होता है प्रधान नेक्स्ट है जिला प्रिशाथ का होता है जिला प्रमुक नगर भालिका का होता है अध्यक्षी और नगर परिशयत का होता है सभापती, तो देखिए इसको याद कैसे करेंगे, ग्राम पंचायत का प्रमुक होता है सरपंच, तो ग्राम पंचायत का तो याद करना बहुत आसान है, पंचायत यानि पंच, तो यहां पर सरपंच, यहां पर भी पंचा रहा है, और जिला परि प्रिशिद का प्रमो को सभावती होता है. Next देखेंगे, question country 2. निन कारे किसके द्वारा संपावित किये जाते हैं? भू अभिले कात्यान करना, ये किसका काम होता है? शक्ति वा कानून ब्यवस्ता, ये किसका काम होता है? तो भू अभिले कात्यान करना, ये पटवारी का काम होता है. जो कि अभी जो बच्चे पटवारी बनेंगे, तो उनको क्या काम करना होगा? उमी का नाप तोल, जो भी अभिले कोंगे, उनका अभिले कात्यान करना होगा. शक्ति वा कानून व्यवस्था यह होता है पोलिस का काम, वजिस्ट्रेट का काम, जरसद सामेगरी उपलप्ट करवाना यह होता है जिला रसद अधिकारी का मेक्स्ट है को शक्ति उर्ट वा रसद तो अधिकारी होता है चला कलेक्टर का मेकार टूश्य। वहां वह सबसे सर्वोच होता है नेक्स्ट है 24 वर्दमान में हमारे देश में राज्य हूं किंदरसासित प्रदेश हैं तो ये जोक्रफिय का question है जो कि आप क्वॉलिटी में भी chapter में पूछा गया है तो वहाँ पर पहले का दिया हुआ था, लेकिन वर्तमान में हमारे देश में 28 राज्ये हैं और 8 की दर्शाशित प्रदेश हैं, तो इसको ऐसे याद रखिएगा 28 आठ इसका आंसर है, एक जिले की सभी पंचायत समितियों को मिलाकर उस जिले की जिला परिशाशित का गटन होता है इसका आंसर है, प्रतेक बार्द का मतदाता द्वारा चुना गया जिला प्रमुक उसके साथ उप जिला प्रमुक, जिले से निर्वाचित, जो भी सदस्य, विधान सभा, लोग सभा और राजे सभा यहां जाते हैं, वो सदस्य और समस्त पंचाय समितियों के प्रदान तो ये सभी लोग जिला परिशाशित की सदस्य होते हैं लेक्स देखते हैं, कुश्चन 27, वाडबंच, सरपंच, पंचाय समिति, और जिला परिशाशित का कारेकाल कितना होता हैं तो यहां पर अलग अलग ना पुछके, मैंने एक ही कुश्चन में यह सभी डाल दिया हैं कि वाडबंच, सरपंच, पंचाय समिति, और जिला परिशाशित कारेकाल कितना होता है इसका सही आंसर है पाचोश इसका सही आंसर है बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, तो यह आपको याद रखना है यह कुश्चन जो है वह एजी लग रहा होगा लेकिन जब ऑप्शन आजाते हैं नेक्स नेखी एगी, कोश्या नमबर 29 ,नेम्ल अधिनियम किस वर्स आए तो यहां पर कुश्च अधिनियम दिये हुए है बाल विवाह रोकताम अधिनियम किशोर नयाय अधिनियम बाल योन हिंचा-संड्रक्षन अधिनियम कन्या भून हत्या कानूण चलिए बाल विवा रोकता हम अधनियम 2006 में किसोर या अधनियम ये 2000 में बाल योन हिंसा संद्रक्षन अधनियम ये भी 2000 में और कण्या वरून हत्या कानूर 1994 स्थानिये नगरिये सवसासन की सबसे चोटी काई है इसका सही आंसर होगा कुशिय नंबर वन किसंट चोटी काई कौनसी है नगर पालिका सनीय की वितत तीन हे होती vested जकी जिसमें नगर पालिका सबसे चोटी काई होती है और नगर निगम सबसे बड़ी काई होती है जिस तरीके से ग्रामीर स्वसाशन में जैसे की जो ग्राम पंचायत होती है वह सबसे चोटी काई होती है इसी तरीके से नगरिय स्वसाशन के सबसे चोटी काई होती है नगर पालि पर कैसे किया जाता है जनसंख्या के आधार पर, next question पर चलेंगे, question number 3, नगर पालिका कितनी जनसंख्या वाली नगर को कहा जाता है, तो यह आपको याद रखना है, क्योंकि यह important question है, तो देखें, नगर पालिका जो सबसे चोटी काई होती है, बीस अजार से अधिक और एक ल जिसकी जनसंख्या एक लाग से अधिक और पांच लाग से कम हो, वह जनसंख्या वाला नगर क्या कहलाता है, नगर परिशत, तो भरतपुर जो है वो नगर परिशत के अंतरगत आता है, next question देखेंगे, question number 5, नगर निगम कितनी जनसंख्या वाली नगर को कहा जाता है, तो इसका सही अंसर होगा, जिस नगर की जनसंख्या पांच लाग या उससे अधिक होती है, तो उससे जनसंख्या वाली नगर को कहा जाता है, नगर निगम, तो जैसे कि अजमेर जो है वो नगर निगम में आता है, जैपूर है, वह भी नगर निगम की अंतरगत आता है, तो ए Q6. नगर पालिका का मुखिया क्या कहलाता है? तो नगर पालिका की मुखिया को हम अध्यक्ष कहते हैं. क्या कहते हैं? अध्यक्ष कहते हैं. एसे ही कुष्छन जो है आपके रीट में पूछ लिए जाते हैं पेपर वन निक परिशध का मुखीया किया तो देखिए कि नगर परिषद का मुखीया आद्यक्स होता है नगर परिशत का मुखिया सभापती होता है और नगर निगम का जो मुखिया होता है उसे मेआर कहते हैं या महापोर कहते हैं ये भी याद रुखिएगा next है question 9, नगर पाली का नगर परिशत नगर निगम का कारेकाल कितना होता है नगर पाली का नगर परिशत और नगर निगम, इन सभी का कारेकाल जो है वो 5 वर्ष का होता है next करते हैं question number 10, तो इस chapter में ज़्यादा difficult question नहीं है, easy ही है सहरी संस्थाओं के क्या कारे हैं, नगरी संस्थाओं के क्या कारे हैं, तो देखिए, कारे होते हैं इनके सुद्ध पाने की व्यवस्ता करना, सटकों पर रोशनी, सफाई की व्यवस्ता करना, मृत्यू, जीवन का पंजी करन करना, दमकल की व्यवस्ता, यानि जहां पर आग तो वहां पर आग बुजाने के लिए जो दमकल गाडियां होती है, उनकी विवस्ता करना, सारवजुनिक बाग स्टेडियम पुष्टकाले बनवाना, तो यह सभी सहरी संस्थाओं के काम होते हैं, जैसे हमने नगरी संस्थाओं के भी कार्या पड़े थे, सहरी संस्थाओं को इनको धन कहां से प्रापत होता है, तो इनको धन की प्राप토 प्रापति जो है वोrogen केंदर और राजसरकार के अनुदान से होती है, रिण की रूप में होती है, और शाहर वासियों पर जो गड़् लगाए जाते हैं, उनसे इनको धन प्राप्त होता है, चंश पूशियल औ ग्रदैनल 9 पर दिपेर निर्वाचित में निरवाचित मा एक पराज है निरवाचित. क्या अर्थ है जैसे कि राष्टपती मनोनीत करते हैं तो निर्वाचन का अर्थ होता है कि वोट द्वारा चुना गया अधिकारी और मनोनीत कार्द होता है कि किसी पदाधिकारी द्वारा निक्त किया जाना किसी एक पदाधिकारी द्वारा अगर किसी को निक्त किया जा रहा है तो वो होता है मनोनीत तो ये चाप्टर जो है वो यहाँ पर कम्प्लीट होता है जम करने वाले जब्लाइब टिर्ट टो इस चाप्टर में भी आपके ज्यादा फैक्ट नहीं निकल कर आए हैं तो जितने भी कुशन बने थे वो मैंने इंक्लूड किये हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं जिला प्रशाशन के कारे कौन-कौन से होते हैं? तो दिवानी नियाले क्या होता है? जिसमें संपत्ति, विवाह, किराया ये सभी शामिल होते हैं, यहां पर नियाय किया जाता है इन सभी बातों का, फौसदारी नियायले क्या होता है? जिसमें मारपीट, चोड़ी, हत्या, ये सभी शामिल होते हैं, नेक्स्ट है राजस्व प्रशाषणिक अधिवाड़ी कौन होता है। इसका रही आंतर है। जिला कलेक्टर। ≫ , next question फॉससदारी विवादों में सबसे पहले पीडित पक्ष को अपने शेत्र के पुलिस थाने में सूचना देनी होती है। उस सूचना को क्या कहते हैं तो देखिए, फॉसदारी विवाद, यानि जो मारपीट, चोडी, हत्या, तो ये होते हैं, तो इसमें जब पीडित पक्ष है, वह है पुलिस थाने में जाके सूचना देता है, तो उस सूचना को हम क्या कहते हैं, तो आप लोगों को पता भी होगा, कि इसे F.I.R कहते हैं, ल भी आते जाएंगे, और थोड़ा सा difficult होता जाएगा, समविधानिक संस्थाएं क्या है, तो इसका सही आंसर है, जिनका गठन समविधान के अनुसार हुआ हो, वही है समविधानिक संस्थाएं, तो इसमें कौन-कौन सी हो सकती है, जैसे लोग सभा, राज्य सभा, विधान स पंचायती राज, नगरिय सवशाशन, तो इस अभी क्या है, समविधानिक संस्थाएं, नेक्स्ट है, शिक्स, नियायले के बाहर आपसी समझाईस द्वारा विवादों को समाप्त कराया जाता है, तो वो कौन सी नियायले होती है, कौन सी अदालत होती है, तो वो होती है, जिसमें जो भी विवाद होते हैं, उनकी समझाईस के लिए नियाले के बाहर विवादों को समाप्त कराया जाता है, नेक्स्ट है, कुश्यन 7, राजिस्थान में कितने संभाग हैं, राजिस्थान में कितने जिले हैं, और कितने संभाग हैं, तो देखिए, राजिस्थान म जोदपुर संभाग, जसमें जैसल मेर, बाड मेर, जालोर, पाली, सिरोही, यह आएगा. ठर्ड संभाग, जुनजुनु सिकर, जैपुर, अलवर्दोसा, जुकि जैपुर संभाग का भाग होगा. उसके बाद हैं भरतपुर, धोलपूर, करॉली, सवाई, मादोपूर, यह आ तो चेप्टर में जो चित्र दिया हुआ है राजिस्तान के मैप का वहां पर ये सभी संभाग जो है वो दिये हुए हैं तो इसके अलावा हम जब जोग्रफी करेंगे तो वहां पर भी हम इसे पड़ेंगे यहां आपको सिर्फ यह याद रफना है कि राजिस्तान में साथ संभाग, जोदपूर संभाग, जैपूर संभाग, भरतपूर संभाग, कोटा संभाग, उदैपूर संभाग और अजमीर संभाग तो यह आपका चैप्टर जो है यह आज यहां पर कतम होता है शिक्स क्लास हमारी कंप्रीट होती है नेक्स्ट सेवन्थ क्लास की पॉलिटी स स्टार्ट करेंगे तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थेंक यू